जय हिंद दोस्तों, देखिए आप लोगों के लिए दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। एक बहुत ही अच्छे डिपार्टमेंट में दोस्तों नई भर्ती निकल के आ रही है बहुत जल्द। अभी से यदि आप इसकी तैयारी चालू कर देते हो तो आपके हाथ में दोस्तों एक नौकरी तो पक्का जरूर होगा, क्योंकि इस Vacancy में सीट बहुत ज्यादा निकल रहा है। टोटल जो सीट निकल रहा है ना वो निकल रहा है अड़तीस हजार से ऊपर। ये जो Vacancy है दोस्तों अपने आप में लाजवाब Vacancy है। और हाँ, इस Vacancy में हाइट, चेस्ट, दौड़, ये सब का कोई जरूरत नहीं है। ये फिजिकल वाला नौकरी नहीं है, इसमें आपका ऑफिस में नौकरी होगा। ये एजुकेशन डिपार्टमेंट का नौकरी है, शिक्षा विभाग से संबंधित है। तो Vacancy अपने आप में बढ़िया है, हम आपको बताएंगे। तो ई एम आर एस का मतलब होता है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल, ठीक है, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय, इसका फुल फॉर्म होता है। तो इसमें दोस्तों काफी बढ़िया बढ़िया पदों पर Vacancy निकल के आ रहा है। टोटल सीट है अड़तीस हजार चार सौ अस्सी, ठीक है, अड़तीस हजार चार सौ अस्सी टोटल Vacancy यहां पर निकल रही है। इस पे यदि बात करेंगे दोस्तों कौन कौन सा सीट रहेगा, तो यहां पर आप देख सकते हैं। सबसे पहला आपका सीट है माली, जिसको बोलते हैं गार्डनर, ठीक है। दूसरा आपका स्वीपर, जिसको बोलते हैं झाड़ू मारने वाला। तीसरा आपका काउंसलर है। चौथा आपका चौकीदार है। और पांचवा आपका मेस का हेल्पर का पोस्ट है। छठा है लैब अटेंडेंट, लैब सहायक। और सातवां है इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर एक साथ में है। इसके बाद ड्राइवर का भी Vacancy है। इसके बाद कुक का Vacancy है, जो खाना बनाते हैं। इसके बाद सबसे बढ़िया जो सीट है वो है जे एस ए, जिसको सी एच एस एल भर के आप ज्वाइन करोगे वही J S A, junior secretariat assistant. ये एल डी सी हो गया क्लर्क, ठीक है। ये हो गया J S A junior secretariat assistant, और एक है S S A senior secretariat assistant. तो जूनियर वाला में ट्वेल्थ मांगेगा और सीनियर वाला में ग्रेजुएशन मांगेगा। अभी टेंथ पास वाला बहुत सारा Vacancy है, जैसे माली वगैरह है ना, ये चौकीदारी सब टेंथ पास का Vacancy है। इसके बाद जैसे कि कैटरिंग असिस्टेंट है, आपका अकाउंटेंट का Vacancy है, आपका दोस्तों स्टाफ नर्स का Vacancy है, इसके बाद हॉस्टल वार्डन का Vacancy है, इसके बाद फिजिकल एजुकेशन टीचर, ठीक है, जो मतलब योगा वगैरह कराते हैं स्कूल में, तो तमाम प्रकार का Vacancy. इस पर यदि योग्यता की बात करेंगे तो आप टेंथ पास, ठीक है, तो इसके लिए भी बहुत तरह का Vacancy है। इसके बाद twelfth pass, art science commerce सब, इसके बाद ग्रेजुएशन, ठीक है, इसके लिए तो सीट है ही है। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपने पीजी कर रखा है तो इसके लिए भी बहुत तरह का सीट है। पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन, यदि आपने एमए, एमएससी, एमकॉम ये सब कर रखा है तो काफी बढ़िया सीट है। और कुछ कुछ Vacancy स्पेशल योग्यता वाले के लिए है, जैसे कि अकाउंटेंट, उस पर आपका कॉमर्स मांगेगा, ये आपको भी पता होगा, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ ऐसे Vacancy जिस पे एकदम सब लोग अप्लाई कर पाएंगे, टेंथ सिंपल मांगा, तो काफी बढ़िया बढ़िया पोस्ट के लिए दोस्तों Vacancy निकल के आ रहा है ई एम आर एस में, ठीक है। इस पे यदि बात कर लेंगे एज का दोस्तों, एज लिमिट कितना होना चाहिए, तो ध्यान दीजिएगा, इस पे एज आपका सभी पोस्ट में अलग अलग है, सभी में अलग अलग, ठीक है, सभी में अलग रहेगा। कम से कम तो 18 साल आपका होना ही चाहिए फॉर्म को भरने के लिए। अधिक से अधिक यदि बात करेंगे दोस्तों तो देखिए किसी किसी पोस्ट में 25 रहेगा, किसी में 28 रहेगा, किसी में 32 रहेगा, लेकिन जो भी एज रहेगा सभी को तीन साल ओबीसी को छूट मिलेगा। एससी एसटी को पांच साल का एज में अच्छा खासा यहाँ पर छूट मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम आपको बता देते हैं कि जो सिलेक्शन का प्रक्रिया रहेगा दोस्तों वो क्या होगा। तो देखिए सिलेक्शन का प्रोसेस जो है वो सब पोस्ट का अलग अलग सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। जैसे कि जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट, ये काफी डिमांडेड Vacancy है, इस पे यदि बात करेंगे तो आपका एग्जाम लेगा, इसके बाद स्किल टेस्ट इस पे जरूर लेगा। तो इसके सिलेबस की यदि बात करेंगे दोस्तों तो 130 क्वेश्चन इस पे पूछता है, ठीक है, 130 मार्क्स, 130 क्वेश्चन, 130 मार्क्स। इस पे दोस्तों आपको समय मिलता है ढाई घंटा, दो घंटा तीस मिनट का इस पे आपको समय मिलता है। माइनस मार्किंग एक बटा चार का होता है। लास्ट ये Vacancy 2023 में आया था। अब इस पे क्वेश्चन क्या क्या पूछेगा देखिए, इस पे दोस्तों रीजनिंग पूछता है, आपका रीजनिंग पूछेगा 20 क्वेश्चन रहेगा रीजनिंग से, मैथमेटिक्स रहेगा 20 क्वेश्चन। इसके दोस्तों हिंदी और इंग्लिश दोनों मिला के 15-15 करके रहेगा 30 क्वेश्चन। इसके बाद दोस्तों आपका कंप्यूटर से भी क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, कंप्यूटर से आपका क्वेश्चन पूछेगा 30 क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद आपका जीके और करंट अफेयर्स मिला करके क्वेश्चन पूछेगा 30 क्वेश्चन। तो 30 या 90 और 40, 130 क्वेश्चन हो गया ना, 130 नंबर। तो ये जेएसए का आपका सिलेबस है। जैसे कि माली वगैरह जो टेंथ लेवल वाला पोस्ट है उसमें मेनली चार सेक्शन से ही क्वेश्चन आएगा। खैर Vacancy आने के बाद ये क्लियर हो जाएगा कि किस किस पोर्शन से कितना क्वेश्चन पूछेगा। ये आपको हम पिछला Vacancy का दोस्तों डेटा बता रहे हैं, ठीक है। अब हम आपको इसका अप्लाई डेट यदि बताएं, ध्यान दीजिएगा इस पे अप्लाई कब होगा। तो देखिए दोस्तों, जहां तक ज्यादातर चर्चा में है, ठीक है, इसका जो अप्लाई होगा ना वो जून से लेकर के जुलाई के बीच कभी भी इसका फॉर्म चालू हो जाएगा। लास्ट जो आया था Vacancy 2023 में, ये जून महीने में आया था, तो ज़्यादातर संभावना है कि इस बार भी जून से ही ये फॉर्म अप्लाई होना चालू हो जाए। तो अभी से आप इसके लिए तैयारी एकदम स्टार्ट कर दीजिए। और हाँ दोस्तों, ये Vacancy आखिर है क्या, चलिए हम आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट भी दिखाते हैं और वहीं पर आपको बताते हैं दोस्तों इसका कितना कितना स्कूल है, क्या है, नहीं है, ये कौन सा विभाग है, आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट भी हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए चलते हैं फोन की स्क्रीन में।
तो देखिए दोस्तों, हम अभी इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं पता होगा कि आखिर ये Vacancy क्या है, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों इसका ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हैं E M R S dot tribal dot G O V dot in. ये दोस्तों मेनली जनजातीय कार्य मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वायत्त संस्थान है जो कि भारत सरकार के अंतर्गत आता है, ठीक है। आप दोस्तों नीचे देख सकते हैं यहाँ पर टोटल स्टूडेंट ये बता रहे हैं कि कितना है और फंक्शनली अभी मतलब ई एम आर एस का कितना फंक्शनल अभी चालू है ये सारा बता रहा है। 404 अभी दोस्तों काम कर रहा है और to be sanctioned E M R S.
मतलब भविष्य में इकतालीस और दोस्तों ई एम आर एस यहाँ पर सैंक्शन होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको हम ये बता देते हैं, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि National Education Society for Tribal Student N E S T S. यहाँ पर दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं क्या लिखा है कि has established with an objective to impart quality education to S T children through establishment of Eklavya model residential school, ठीक है। ये रेसिडेंशियल स्कूल है और मेनली एस टी कैटेगरी के छात्र छात्रों को दोस्तों यहाँ पर फ्री में एजुकेशन दिया जाता है इस स्कूल में। E M R S S provided free education to S T children from six to twelve in residential setup, ठीक है। रेसिडेंशियल सेटअप में दोस्तों सिक्स से लेकर के ट्वेल्व तक यहाँ पर फ्री एजुकेशन दिया जाता है एस टी कैटेगरी के स्टूडेंट को। समझ में आ गया। तो दोस्तों यही विभाग है जिसमें दोस्तों आपको यहाँ पर नौकरी मिलने वाला है। तो काफ़ी बढ़िया विभाग है दोस्तों और नौकरी मिल जाने के बाद आपका पोस्टिंग भी काफ़ी अच्छे जगह में होगा। तो ये Vacancy दोस्तों बहुत जल्द आने वाला है, जिसके बारे में हम आपको वीडियो चैनल पर बना करके अपलोड कर देंगे, ठीक है। आप इसका इंतजार कीजिए, फिलहाल आप तैयारी कीजिए, जो भी आप तैयारी कर रहे हैं एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, वो सब का ही तैयारी करो, लेकिन इसको भी ध्यान में रखना कि ये Vacancy में मुझे भरना है। आने वाले समय में ये Vacancy दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी बेस्ट Vacancy होने वाला है।
तो दोस्तों उम्मीद करेंगे आपको बढ़िया से समझ में आ गया है। जैसे ये Vacancy आएगी या अपकमिंग Vacancy है, Vacancy आने के बाद हम आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा। मिलेंगे अगली वीडियो में। जय हिंद।